नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं निठारीक कांड की नर्पिसाज कोली और पंठेर की दिल दहला देने वाली दास्ता पूरे देश को जगजोड देने वाले नौइडा के मोश्ट पेमस निठारी कांड में आरोपी मनिंदर सिंग पंठेर और सुरिंदर कोली को फांसी की सजा मिली थी इस्पेशल सीवी आई कोट ने 20 साल की पिंकी सरकार रेप और मडर केस में पंठेर और कोली को दोसी पाते हुए साल 2006 में हुए इस कांड में सजा सुनाई थी यह इस कांड का आठवा केस था तो आए जानते हैं उस वक्त क्या हुआ था और क्या है निठारी कांड की दिल देहला लें देने वाली मैंने तरह कट करके और इसका मेरे पाजयू और यह कीस्भी कषोशी पर तुमने जबरने खनाए प्रना की प्रकाणी तुमने जबाशनी संगे प्र्णु करुछी था मैंने अनए इस घटना ने मेरे पुरे कॉंसर्ट को एला दिया, मेरे पुरे लाइप को हिला दिया, मैंने अज़ उसका भी नहीं था कि मैं इतने बच्चे उड़ा दो नहीं था एक निष्जित लोकाश था है तक द्टना दिशन्ध में यहांज्डिज्दा मैं आदा भाइप जाता था वर ca bleiben इस पुरे मामले में इक ही ताल 2006 नौइडा का निठारी गाउं कोठी नंबर डी फाइव यहां से जब इनसानी कंकाल मिलने सुरू हुए तो पूरे देश में संसनी फैल गई सीबियाई को जांच के दोरान इनसानों की हट्टियों के हिस्से और 40 ऐसे पैकिट मिले जिनमें इनसानी अंगों को भरकर नाले में फैक दिया गया था कोठी के मालिक मनिंदर सिंग पंठेर और उसके नौकर सुरेंदर कोली को पुलिस ने धरदबोचा इस मामले का खुलासत तब हुआ जब 7 मई 2006 को पायल नाम की लड़की लापता हो गई वे मनिंदर पंठेर की कोठी में रिक्से से आई थी अब क्यूंकि उसे वापस भी जाना था तो उसने रिक्से वाले को कोठी के बाहर रोका और वापस आकर पैसे देने की बात कहीं काफी देर बाद जब वे वापस नहीं लोटी तो रिक्से वाला पैसे लेने के लिए कोठी का गेट खटखटाया इस पर उसे सुरेंदर कोली ने बताया कि पायल काफी देर पहले जा चुकी है रिक्से वाले का कहना था कि वे कोठी के सामने ही था पायल बाहर नहीं निकली यह बात पायल के घरवालों तक पहुंची इसके बाद पायल के पिता नंदलाल ने एफ आई यार लिखवाई कि उस जो की घटना के बाद से सुचोफ था, पुलिस ने उस नंबर की कॉल डिटेल निकलवाई तो मुंबई से लेकर तमाम जगों के नंबर मिले, उन नंबरों की जाच की गई जिसमें सुराग मिल गए, उसके आधार पर पुलिस ने कोठी पर छापा मारा, इस तरह से निठारी क नरपिसाच का काला सच सब के सामने आ गया, निठारी का नरपिसाच सुरेंदर कोली उत्राखंड के अलमोडा के एक गाउं का रहने वाला था, सन 2000 में वे दिल्ली आया, दिल्ली में कोली एक ब्रिगेडियर के घर पर खाना बनाने का काम करने लगा, साल 2003 में पंठेर के कॉल गरल आया करती थी, इस दोरान वे कोठी के गेट पर नजर रखता था, इस दोरान कोली दीरे दीरे नेक्रोफीलिया नामक मानसिक वीमारी से ग्रसित हो गया, और वे बच्चों के प्रति आगरसित होने लगा, उस पर आरूप लगा कि वे कोठी से गुजरने वाले उसने विदेशों में बेच दिया जाता है, सुरेंदर कोली और पंठित को जेल बेजा गया और उसको सजाए मौत मिली, यह है उस घर के अंदर की कुछ तस्वीर है, जहां यह नरसंगार हुआ था, अब आप खुद ही सोच सकते हैं कि किस तरह की मानसिकता वाले होते हैं य जिन्हों ने इन छोटे छोटे बच्चों को भी नहीं छोड़ा, इस घटना ने पुलिस मेडिया और पूरे देश की जनता को जखजोड दिया, पुलिस ने इस केस को जल्द से जल्द सौल्ट गटना पर एक मूवी दा कर्मा किलिंग भी बन चुकी है, आपको यह जानकार कैसी लगी, कमेंट में हमें जरूर बताइएगा, इन्फरमेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब किए